Computer Fundamental के इस सीरीज में आज की इस Video में हम निम्नलिखित प्रश्नों को देखने वाले हैं, जिसमें पहला प्रश्न है Computer क्या है, दूसरा है Computer ki visheshtaen क्या-क्या होती हैं, तीसरा है कंप्यूटर सिस्टम होता कैसा है, चौथा है Computer कार्य कैसे करता है, पांचवा है इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं और छठा है Output Devices क्या होते हैं। इस Video में हम इन सारे प्रश्नों का हल देखेंगे। यदि Video अच्छा लगे तो please channel को SUBSCRIBE कर लें और bell Icon को ऑल पर प्रेस कर लें ताकि नई वीडियोज़ का notification आपको मिलता रहे। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं Computer क्या है, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि आखिर Computer शब्द आया कहाँ से है। Computer जो शब्द है वो कंप्यूट शब्द से लिया गया है, जिसका मतलब होता है गणना करना, यानी Computer का हिंदी होता है गणना करना। अब हम देखते हैं Computer का परिभाषा क्या होगा। Computer एक ऐसा डिजिटल मशीन है जो यूजर से कुछ इनपुट डेटा या इंस्ट्रक्शंस लेकर उस पर प्रोसेस करता है और यूज़र को कुछ यूजफुल इन्फॉर्मेशन प्रदान करता है। जैसे यदि आप किसी कैलकुलेटर को यूज़ कर रहे हैं और आपको जोड़ना है दो प्लस तीन पाँच, तो इसमें आप क्या करेंगे, कीबोर्ड के थ्रू दो प्रेस करेंगे, फिर प्लस को प्रेस करेंगे और फिर थ्री को प्रेस करेंगे, तब Computer उस पर प्रोसेस करेगा, यानी उसको जोड़ेगा और आपको आउटपुट पाँच देगा। यदि हम बात करें कि सबसे पहली मशीन कौन सी है जो गणना भी कर सकती थी और डेटा को स्टोर करने में सक्षम भी थी, तो उसका नाम डिफेंस इंजन था, जिसे 1822 में चार्ल्स बेबेज ने बनाया था। पर कुछ तकनीकी कमी के कारण इस मशीन को सफलता नहीं मिल सकी। दूसरी मशीन जो चार्ल्स बेबेज ने 1832 में बनाई थी, जिसका नाम एनालिटिकल इंजन था, जो गणना भी कर सके और उसके पास डेटा स्टोर करने के लिए जगह भी थी। इसी सफलता के लिए चार्ल्स बेबेज को Computer का जनक कहा जाता है। अब हम देखते हैं दूसरे प्रश्न को, जिसमें हम Computer की विशेषताओं को पढ़ेंगे, जिसमें पहला है स्पीड। Computer बहुत ही तीव्र गति से कार्य करने वाला इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। दूसरा है एक्यूरेसी। Computer बिना कोई गलती किए सही सही गणनाएं करता है। तीसरा है स्टोरेज। Computer अपने मेमोरी में सूचनाओं को सुरक्षित रखता है और हम जब चाहें उस पर कार्य कर सकते हैं। चौथा है वर्सैटिलिटी। Computer एक ही समय में एक से ज़्यादा कार्य कर सकता है, जैसे गाना सुनते हुए लेटर लिखना या प्रिंट निकालना आदि। ये Computer की कुछ विशेषताएं हैं जो कि आपको हमेशा ध्यान रखना है।
तीसरा प्रश्न है कंप्यूटर सिस्टम होता कैसा है। किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में एक मॉनिटर, सीपीयू, माउस और कीबोर्ड, ये चार डिवाइसेज आपको अवश्य देखने को मिलेगा, जिसमें कीबोर्ड का प्रयोग Computer में डेटा को इंटर करने के लिए किया जाता है। यदि आपको कीबोर्ड के कीज़ का नॉलेज नहीं है तो डिस्क्रिप्शन या आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा, जिसमें कीबोर्ड को विस्तार रूप से बताया गया है। वहाँ से जाकर के उस Video को भी अवश्य देख लें ताकि कीबोर्ड के कीज़ का नॉलेज भी आपको हो जाए। उसके बाद है माउस। माउस का प्रयोग Computer को इंस्ट्रक्शन देने के लिए किया जाता है, जिसमें जनरली तीन बटन्स होते हैं, लेफ्ट क्लिक, राइट क्लिक और स्क्रॉल बटन। फिर है मॉनिटर। मॉनिटर का प्रयोग आउटपुट को देखने के लिए किया जाता है। और उसके बाद है आपका सीपीयू, जिसका प्रयोग डेटा प्रोसेसिंग या स्टोरेज के लिए किया जाता है, जो मुख्य रूप से तीन भागों में बटा रहता है, पहला है A L U, arithmetical logic unit, दूसरा है सी you, control unit, तीसरा है एम यू यानी मेमोरी यूनिट।
चौथा प्रश्न है, Computer कैसे कार्य करता है? कंप्यूटर सिस्टम एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है जो विभिन्न यंत्रों से मिलकर बना है, जो कि एक रूल के अंदर काम करता है। इसके तीन मुख्य यूनिट्स होते हैं, पहला है इनपुट यूनिट, दूसरा सीपीयू और तीसरा आउटपुट यूनिट। तो चलिए इसको हम डायग्राम की सहायता से समझते हैं। जब कभी भी हम कंप्यूटर को कोई इनपुट देते हैं तो वह डेटा सबसे पहले कंट्रोल यूनिट में जाता है और कंट्रोल यूनिट ये चेक करता है कि इस डेटा का क्या करना है। फिर उसे ए एल यू में भेज दिया जाता है ताकि उसमें लॉजिक और कैलकुलेशन को चेक किया जा सके। उसके बाद अगर उसे स्टोरेज की आवश्यकता होती है तो उसे मेमोरी प्रोवाइड कराया जाता है। फिर Output Device के थ्रू आउटपुट प्राप्त कर लिया जाता है। पांचवा प्रश्न है इनपुट डिवाइसेस। कंप्यूटर को कोई भी डेटा या निर्देश देने के लिए जिन डिवाइसेस का प्रयोग किया जाता है उन्हें इनपुट डिवाइसेस कहते हैं, जैसे कीबोर्ड। कीबोर्ड का प्रयोग डेटा को इंटर करने के लिए किया जाता है। माउस, इसका प्रयोग इंस्ट्रक्शन देने के लिए किया जाता है। ट्रैक बॉल, यह भी माउस की तरह ही एक डिवाइस होता है, पर इसमें सिर्फ ऊपर दिए गए बॉलों को चलाकर इंस्ट्रक्शन दिया जाता है। तीसरा है स्कैनर। इसका प्रयोग किसी फ़ोटो या टेक्स्ट को कॉपी करके कंप्यूटर में स्टोर करने के लिए किया जाता है। इसी प्रकार बहुत सारे इनपुट डिवाइसेज हैं, जैसे joystick, light pen, digitizer, O R C, O M R, E T C. Last और छठा प्रश्न है आउटपुट डिवाइसेज। यह सूचनाओं को आउटपुट डिवाइसेज जैसे मॉनिटर, प्रिंटर आदि पर दिखाता है। आउटपुट डिवाइस भी बहुत सारे होते हैं, जैसे monitor. Monitor soft visual copy, यानी जिसे देखा जा सकता है पर उसे टच नहीं किया जा सकता है, उस प्रकार का आउटपुट प्रदान करता है। दूसरा है प्रिंटर। यह डिवाइस कंप्यूटर से डेटा प्राप्त करके उसका हार्ड कॉपी के रूप में आउटपुट देता है। हार्ड कॉपी का मतलब जिसे हम टच भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं। तीसरा है प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर को कंप्यूटर से कनेक्ट करके किसी प्रकार के आउटपुट को दीवार या पर्दे पर देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। मुख्य रूप से इसका प्रयोग सेमिनार या मीटिंग्स में होता है। इस प्रकार आउटपुट डिवाइसेस भी बहुत सारे होते हैं, जैसे स्पीकर, प्लोटर, ईटीसी। तो आज के वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें ताकि नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।